नमस्कार स्टूडेंट्स, डियर नाइन्थ क्लास, ये है आपकी सेकंड बुक मोमेंट्स का fifth chapter the Happy Prince. इसको आज स्टार्ट करते हैं, खुश राजकुमार। क्या स्टोरी है, स्टार्ट करते हैं। The Happy Prince was a beautiful statue. The Happy Prince एक सुंदर प्रतिमा थी, बुत था। He was covered with gold. उसको सोने के साथ कवर किया गया था, मतलब उसकी ऊपर वाली परत सोने की थी। He had sapphires for eyes. उसकी आँखों में नीलम थे, सफायर मीन नीलम। And a ruby in a sword, और उसकी तलवार में मणिक था। Why did he want to part with all the gold that he had? जो जितना भी सोना उसके पास था वह क्यों देना चाहता था? एंड his precious stones, और अपने कीमती रतन क्यों देना चाहता था? यहाँ स्टोन का मतलब रतन है। हाई अबव द सिटी, शहर में ऊंचाई पर, ऑन ए टाल कॉलम, एक लंबे स्तंभ पर, stood the statue of the Happy Prince. Happy Prince का बुत खड़ा हुआ, खड़ा था, Happy Prince की प्रतिमा थी। He was gilded all over with thin leaves of fine gold. बहुत ही अच्छे सोने की पतली पत्तियों के साथ उसको जड़ा गया था। उसके ऊपर वाला हिस्सा सोने, पतले सोने की चादर से ढका हुआ था, उसके ऊपर जड़ित था सोना। For eyes he had two bright sapphires, उसकी आँखों में दो चमकीले नीलम थे। And a large red ruby glowed on his sword hilt. Hilt का मतलब तलवार का मूठ, बिल्कुल आगे वाला हिस्सा जहाँ से तलवार को पकड़ा जाता है। और उसके तलवार की मूठ पर एक बहुत बड़ा लाल मणिक चमक रहा था। ग्लो मीन चमकना। One night there flew over the city a little swallow. Swallow होता है अबाबिल पक्षी। एक रात को वहाँ शहर के ऊपर से एक छोटा अबाबिल पक्षी उड़ा। His friends had gone away to Egypt six months before, but he had stayed behind. Then he decided to go to Egypt too. उसके दोस्त छः सप्ताह पहले ही मिस्र चले गए थे, परंतु वह पीछे ही रह गया था। अब उसने मिस्र जाने का फैसला ले लिया था। किसने? अबाबिल पक्षी ने।
ये पिक्चर में दर्शाया गया है। एक टाल कॉलम के ऊपर Happy Prince की स्टेचू है। स्टेचू के पास एक बर्ड है, स्वेलो, अबाबिल पक्षी, और वो सामने जो पिक्चर दिखाई दे रही है वो नगर की है, राजमहल की पिक्चर है। All day long he flew, सारा दिन वह उड़ता रहा। And at night time he arrived at the city, और रात के समय वह शहर में पहुंचा। कौन? स्वेलो। Where shall I put up, he said. उसने कहा मैं कहाँ रुकूंगा, कहाँ ठहरूंगा। I hope the town has made preparations, मैं उम्मीद करता हूँ कि नगर ने तैयारियाँ कर ली हैं। Then he saw the statue on the tall column, फिर उसने एक लंबे स्तंभ पर एक बुत दिखाई दिया। I will put up there, he cried, वह चिल्लाया, वह मैं वहीं बैठूंगा। It is a fine position, यह एक अच्छी पोजीशन है। With plenty of fresh air, और बहुत सी ताज़ा हवा मिलेगी प्रचुर मात्रा में, plenty of. So he alighted just between the feet of the Happy Prince, इसलिए वह Happy Prince के कदमों के बीच में आकर उतर गया। अलाइट मीन उतरना, उतर गया, ऊपर उड़कर आ रहा था, नीचे आकर बैठ गया। It means I have a golden red, sorry, I had a golden bedroom, he said softly to himself as he looked around and he prepared to go to sleep. But just as he was putting his head under his wing, a large drop of water fell on him. मेरा स्वर्णिम शयन कक्ष है, उसने कोमलता से अपने आप को कहा। जैसे ही उसने चारों ओर देखा और उसने सोने की तैयारी की, परंतु जैसे ही वह जैसे ही वह अपना सिर नीचे रख रहा था, पुटिंग रखना, his wing, जैसे ही उसने पंखों को के नीचे अपने सिर को वह नीचे रख रहा था, पंखों में अपने सिर को दबोच रहा था, पानी की एक बड़ी बूंद उसके ऊपर आ गिरी। What a curious thing, क्या विचित्र बात है, ही क्राइड, वह चिल्लाया। There is not a single cloud in the sky, आकाश में एक भी बादल नहीं है। The stars are quite clear and bright, तारे बिल्कुल साफ और चमकीले हैं। And yet it is raining, और फिर भी बरसात हो रही है। Then another drop fell, फिर दूसरी बूंद गिरी। What is the use of a statue if I it can not keep the rain off.
यदि यह प्रतिमा बुत बरसात को नहीं रोक सकती तो इस बुत का क्या लाभ है? He said, वह कहने लगा, I must look for a good chimney pot. And he determined to fly away. मुझे कोई अच्छा सा चिमनी पॉट देखना होगा। और उसने उड़ जाने का निश्चय किया। डिटरमिन निश्चय करना, दृढ़ संकल्प लेना। But before he had opened his wings a third drop fell and he looked up and saw, ah, what did he see? परंतु इससे पहले वह अपने पंखों को खोलता, एक तीसरी बूंद आ गिरी और उसने ऊपर की ओर देखा और देखा, अरे उसने क्या देखा? What did he see? क्या देखा? The eyes of the Happy Prince were filled with tears and tears were running down his golden cheeks. Happy Prince की आंखें आंसुओं से भरी हुई थी और आंसू उसके सुनहरे गालों के ऊपर से बह रहे थे। His face was so beautiful in the moonlight. उसका चेहरा चंद्रमा की रोशनी में अर्थात चांदनी में इतना सुंदर लग रहा था that the little swallow was filled with pity, कि छोटा अबाबिल पक्षी दया से भर गया था। Who are you, he said. उसने कहा तुम कौन हो? I am the Happy Prince, मैं Happy Prince हूँ। Why are you weeping then? तो फिर तुम क्यों रो रहे हो? आस्क्ड the swallow, अबाबिल ने पूछा। You have quite drenched me, तुमने तो मुझे भिगो ही दिया। ड्रेंच मीन भिगोना, गीला करना। When I was alive and had a human heart, answered the statue. बुत ने उत्तर दिया, जब मैं जीवित था मेरा एक मानवीय हृदय था। I did not know what tears were, मैं नहीं जानता था कि आंसू क्या होते हैं। For I lived in the palace, क्योंकि मैं राजमहल में रहता था। Where sorrow is not allowed to enter, जहाँ दुख को अंदर नहीं आने दिया जाता। My courtiers called me the Happy Prince, मेरे राज दरबारी मुझे Happy Prince कहकर पुकारते थे, खुश राजकुमार कहकर पुकारते थे। And happy indeed I was, और सचमुच मैं खुश ही था, प्रसन्नचित्त रहता था। So I lived and so I died, और खुशी खुशी ही मैं जीवित रहा और खुशी खुशी ही मैं मर गया। And now that I am dead they have set me up here so high that I can see the ugliness and all the misery of my city, and though my heart is made of lead, yet I cannot choose but weep.
और अब मैं मृत हूँ। उन्होंने मुझे यहाँ इतनी ऊंचाई पर रख दिया है कि मैं मेरे शहर के सभी दुखों को और भद्देपनों, भद्देपन को देख सकता हूँ। अगलीनेस, भद्दापन, कुरूपता, मिजरी, दुख, कष्ट। यद्यपि मेरा हृदय शीशे का बना हुआ है, फिर भी मैं चुन नहीं सकता, बट वीप, लेकिन रो सकता हूँ। व्हाट, क्या? Is he not solid gold, said the swallow to himself. अबाबिल ने अपने आप को कहा, क्या वह ठोस सोना नहीं है? He was too polite to make any personal remarks. वह इतना विनम्र था कि कोई निजी टिप्पणी नहीं कर सकता था। Far away, continued the statue in a low musical voice, far away in a little street there is a poor house. Low musical voice, धीमे संगीत में आवाज में बुत ने कहा, दूर दूर तक, दूर दूर तक एक छोटी सी गली। There is a poor house, वहाँ एक गरीब घर है। On the windows is one of the windows is open, उसकी एक खिड़की खुली है। And through I can see a woman seated at a table, और उस खिड़की में से मैं एक महिला को मेज पर बैठे हुए देख सकता हूँ। हर फेस is thin, उसका चेहरा पतला है, एंड वॉर्न, और थका हुआ है। And she has coarse red hands all pricked by the needle, और उसके हाथ सुई से छिले हुए हैं, प्रिक्ड छिले हुए हैं, दर्द में हैं, भद्दे हो गए हैं, लाल हो गए हैं सुई चला चला कर। So for she is a seamstress, क्योंकि वह एक दर्जिन है, टेलर है। सीमस्ट्रेस मीन टेलर, दर्जिन, कपड़े सिलने का काम करती है। She is a, she is embroidering flowers on a satin gown for the loveliest of the queen's maids of honour. वह रानी की नौकरानी, सबसे प्यारी नौकरानी का गाउन के ऊपर फूलों की कढ़ाई कर रही है। To wear at the next court ball, जिसने अगले राज दरबार की नृत्य पार्टी में जिसने उस गाउन को पहनना है। In a bed in the corner of the room, कमरे के कोने में बिस्तर पर her little boy is lying ill, उसका छोटा लड़का बीमार पड़ा हुआ है। He has a fever, उसको बुखार है। And is asking her mother to give him oranges, और उसकी माता उसको संतरे देने के लिए कह रही है। His mother has nothing to give him, उसकी माता मतलब वह उसकी माता से संतरे मांग रहा है। His mother has nothing to give him, उसकी माँ के पास देने के लिए कुछ नहीं है। बट रिवर वाटर, लेकिन नदी का पानी। सो is crying, इसलिए वह रो रहा है। Swallow swallow little swallow, will you not bring her the ruby out of my sword hilt. अबाबिल अबाबिल छोटे अबाबिल, क्या तुम उसके लिए मेरी तलवार की मूठ से रूबी को, मणिक को नहीं निकाल कर ले जाओगे? My feet are fastened to this pedestal, मेरे पैर इस इस पत्थरनुमा स्तंभ के साथ सख्त जकड़े हुए हैं। And I can not move, और मैं हिल नहीं सकता। डियर स्टूडेंट्स, ये था आपका लेसन Happy Prince का। मैंने आपको फर्स्ट पेज और उससे भी आगे वाला पेज हाफ स्टडी करवा दिया है। I hope आपको बड़े अच्छे समझ में आया होगा। आपने सभी वर्ड मीनिंग्स नोट करने हैं, याद करने हैं। आपको कैसा लगता है कमेंट करके ज़रूर बताइए। लाइक कीजिए, share कीजिए, subscribe कीजिए, कमेंट कीजिए। Thank you. Have.